फ्रेंड्स, आजकल जो है Guddi Cut salwar और Khari shalwar या straight salwar बहुत ट्रेंड में है। मैं यहाँ पर आपके लिए आज लेके आई हूँ Guddi Cut salwar ki cutting And Stiching बहुत ही आसान स्टेप्स के साथ। इसको मैंने किस तरह बनाया है तो उसको देखने के लिए चलिए वीडियो शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, इस सलवार को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर दो मीटर का फैब्रिक लिया है। जी हाँ, सिर्फ दो मीटर फैब्रिक यहाँ पर सिर्फ काफ़ी है इसके लिए। तो मैंने पहले लंबाई जो होगी उसको मैंने एक फोल्ड ऐसे लेते हुए डबल फोल्ड कर लिया और फिर से चौड़ाई में एक फोल्ड कर लिया। मतलब ये फैब्रिक अब पूरा फोर फोल्ड में रहेगा। इसको मैंने अच्छे से सेट करके यहाँ पर रेडी कर लूँगी। फैब्रिक को ऊपर से एक सीधी लाइन डालते हुए फैब्रिक को सीधा कर लेंगे। सलवार की मेजरमेंट्स मैं साइड में लगा दूंगी। अब सलवार की लेंथ जो होगी ऊपर हाफ इंच हम छोड़ते हुए लेंथ लेंगे यहाँ पर 37 इंच पे। मेरी रेडी लेंथ 37 है तो 37.5 इंच मैं यहाँ पर लूँगी। ये फैब्रिक चौड़ाई में 20 इंच ही होना चाहिए। यहाँ पर फोर फोल्ड में है फैब्रिक, तभी ये 20 इंच रहेगा। तो फोर फोल्ड जहाँ पे ओपन साइड है वहाँ पर मैंने ढाई इंच की मार्किंग कर लिया। अब आपकी जितनी भी हिप की चौथाई भाग होगा, मतलब मेरा यहाँ पर 40 इंच है तो उसका फोर्थ पार्ट 10 इंच हुआ। तो 10 इंच में मैं यहाँ पर प्लस 2.5 इंच ऐड करूँगी तो ये क्रॉच लेंथ मिल जाएगा। आपका जितना भी हिप राउंड होगा उसके अकॉर्डिंग आप इस तरह ये क्रॉच लेंथ ले सकते हो। तो इस पॉइंट को मैंने सीधा कर लिया, जो हमने ढाई इंच की मार्किंग किया था उसी के ऊपर लेते हुए ऊपर ज्वाइन कर लेंगे। यहाँ पर डेढ़ इंच की गहराई लेते हुए गोलाई का मार्क करेंगे। अब नीचे जो मोहरी की गोलाई होगी यहाँ पर सेवन इंच है तो सेवन इंच मार्क करके एक इंच मैंने मार्जिन लिया। इसको सीधा करेंगे। नीचे की तरफ डेढ़ इंच का मार्किंग करूँगी मैं। मैं यहाँ पर बुकरम एक इंच का लगाऊंगी तो मैंने यहाँ पर डेढ़ इंच का लिया है। आप जितनी चौड़ाई के बुकरम लगाएंगे उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर कम ज़्यादा कर सकते हो। तो इस पॉइंट को ऊपर क्रॉच लेंथ को मिला लेंगे। आपके पास शेपर स्केल के अकॉर्डिंग यहाँ पर आप मार्क कर सकते हो, अगर नहीं है तो टेप से भी इन पॉइंट्स को सीधा रखेंगे और सेंटर में अंदर की तरफ थोड़ा सा कर्व में लेते हुए इस पॉइंट को इस तरह मिला लेंगे।
अब यहाँ पर इसको इस तरह फोल्ड करते हुए हम पहले रख लेंगे। इसको मैंने क्यों फोल्ड किया है आगे मैं आपको बताऊंगी। जैसे हमने मार्क किया है उसी के ऊपर यहाँ पर कट कर लूँगी। तो ये देखिए मैंने यहाँ पर कट कर लिया। अब ऊपर बेल्ट के लिए मैं तीन इंच की पट्टी यहाँ पर अलग से कट कर लूँगी। आप जितनी भी यहाँ पर इलास्टिक की चौड़ाई लेंगे उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर डबल लेते हुए एक इंच एक्स्ट्रा लेंगे सिलाई के लिए। तो मैं यहाँ पर एक इंच की इलास्टिक लगाऊंगी, तो मैंने यहाँ पर तीन इंच की चौड़ाई में यहाँ पर लिया है। इसकी लंबाई जितनी भी वेस्ट होगा उसके अकॉर्डिंग लंबाई ले सकते हो। अब मैंने यहाँ पर इसको कट कर लिया। ये जो किनारी है इसको भी मैं कट करके अलग करूँगी। अभी भी हमें यहाँ पर एक और पट्टी कट करनी होगी, तो मैं इसी तरह दूसरी पट्टी भी बचे हुए फैब्रिक के ऊपर रखते हुए सेम साइज़ में इसे भी कट कर लूँगी। यहाँ पे मैंने इसलिए फ़ोल्ड किया क्योंकि जब हम बुकरम लगाने के बाद इसको इस तरह ऊपर फोल्ड करेंगे तो ये फैब्रिक कम नहीं पड़ेगा, इसीलिए यहाँ पर फोल्ड करके कट करेंगे। अब सेंटर में जहाँ पर ये फोल्डेड है वहाँ पर एक कट लगा लेंगे। इसको इस तरह ऊपर के दो लेयर को हम ओपन कर लेंगे। अब यहाँ पर एक के ऊपर एक अच्छे से सेट करते हुए वेस्ट लाइन से क्रॉच लेंथ तक ये जितना भी है वहाँ पर हम स्टिच कर लेंगे दोनों तरफ। जब हम इसके ऊपर स्टिच करेंगे तो हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए यहाँ पर हम स्टिच कर लेंगे। इसके बाद जब ये मार्जिन हाफ इंच का रहेगा तो इसको एक तरफ करते हुए इसके ऊपर एक बूट की सिलाई डालते हुए फिनिशिंग देंगे। इसी तरह इस मार्जिन को दूसरे साइड में भी लगाते हुए मैं इसको रेडी करूँगी। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर दोनों क्रॉच लेंथ पे स्टिच कर लिया है। अब इस सलवार को मैंने सीधा रखा है। अब यहाँ पर क्रॉच लेंथ का जो मिडल है वहाँ से दोनों साइड में चार इंच पे मार्क करूँगी। अब इसके बाद इसके साइड में तीन तीन इंच पे और मार्क करेंगे। यहाँ पर आप तीन इंच के बदले दो इंच भी ले सकते हो। प्लीट्स की चौड़ाई जितनी आपको चाहिए उतनी आप यहाँ पर दो से तीन इंच तक एडजस्ट कर सकते हो।
तीन तीन इंच के तीन लाइंस यहाँ पर आ जाएंगे, तीन पॉइंट्स हम यहाँ पर लगाएंगे। अब दूसरे साइड भी इसी तरह मैं थ्री इंच की मार्किंग कर लूँगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने दोनों साइड में मार्किंग पूरा कर लिया है। अब पहले वाला जो फोर इंच का मार्क हमने किया था वहाँ पे थ्री इंच के मार्किंग वाला पॉइंट जो है इसको इस तरह उठाते हुए इसको मिला लेंगे। इस तरह ये एक प्लीट बन जाएगा। तो दूसरा वाला भी इसी तरह इसके ऊपर रखेंगे। अब तीसरा वाला भी इसी तरह इसके ऊपर रखेंगे। जो हमने साइड में कट लगाया था वो उसको भी यहाँ पर इसी तरह जॉइन कर लेंगे। तो इन तीनों प्लीट्स को अच्छे से पिनअप कर लेंगे। अब इसी तरह दूसरे साइड में भी मैं रेडी कर लूँगी। तो ये देखिए, मैंने इसको भी रेडी करते हुए पिनअप कर लिया है। तो चलिए फ्रेंड्स, इसको स्टिच किस तरह किया जाता है देखते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जब हम स्टिच करेंगे तो पहले मैं पिनअप जो किया था इन प्लीट्स को उसको निकालूंगी। अब हमने जो फोर इंच पे पिनअप किया था उसको हम छोड़ते हुए ऊपर की तरफ एक स्टिच कर लेंगे। अब हम इन प्लीट्स को अच्छे से पकड़ते हुए नीचे तक थ्री इंच के दूरी तक इनको स्टिच कर लेंगे। तो ये देखिए, थ्री इंच तक मैं यहाँ पर एक के ऊपर एक प्लीट्स को अच्छे से अरेंज करते हुए स्टिच करेंगे। अब यहाँ पर लॉक कर लेंगे। अब ये वाले जो प्लीट्स हमने स्टिच करके रेडी किया है इसको अब हम फोर इंच का जो मार्क किया था उसके ऊपर रखते हुए ऊपर इसको स्टिच कर लेंगे, जो वेस्ट लाइन का पार्ट है वहाँ पे। तो इस तरह दोनों पोर्शंस को मैंने स्टिच कर लिया है। अब बेल्ट जो हमने बना के रेडी किया था इन पीसेस को जॉइन कर लिया है मैंने। अब सलवार को सीधा रखेंगे। अब ये प्लेट जो है इसको उल्टा रखते हुए स्टिच करेंगे। इसके अंदर मैंने यहाँ पर पूरी इलास्टिक के साथ इसको बनाया है। तो जितनी भी वेस्ट लाइन है उसमें माइनस फोर करते हुए हम इलास्टिक को लेंगे। एक इंच की इलास्टिक है और मैं यहाँ पर थर्टी इंच का इलास्टिक लगाऊंगी। तो अब हमने सलवार के ऊपर इसको उल्टा रखते हुए पूरी गोलाई में स्टिच करना है।
मैंने यहाँ पर स्टिच कर लिया है। अब इसके अंदर इलास्टिक को रखते हुए ये जो हाफ इंच का मार्जिन अभी हमने स्टिच किया है उसको अंदर की तरफ मोड़ते हुए इसको स्टिच कर लेंगे कुछ इस तरह इलास्टिक को अंदर रखते हुए। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं यहाँ पर मशीन के ऊपर इसको किस तरह अटैच किया जाता है एक बार दिखा देती हूँ। मशीन के ऊपर मैं पहले यहाँ पर इलास्टिक को अच्छे से जॉइन कर लूँगी। इसको मैंने यहाँ पर स्टिच कर लिया। अब सलवार में जो हमने पट्टी रेडी किया था उसके अंदर इस इलास्टिक को इस तरह रखते हुए ऊपर वाले पोर्शन का हाफ इंच मोड़ते हुए नीचे जो हमने स्टिच किया है उस वाले मार्जिन को अंदर की तरफ मोड़ते हुए यहाँ पर हम स्टिच करना स्टार्ट करेंगे। जब हम यहाँ पर स्टिच करेंगे तो फैब्रिक अच्छे से अंदर की तरफ मोड़ लेना है और सिलाई जो है बिल्कुल भी इलास्टिक के ऊपर नहीं आनी चाहिए। यहाँ पर अच्छे से फैब्रिक को अंदर की तरफ बिल्कुल भी कोई धागा वगैरह नहीं दिखना चाहिए, उस तरह सारा जो है पोर्शन अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए इसके ऊपर स्टिच कर लेंगे। ये देखिए यहाँ पर इस तरह ये फिनिशिंग के साथ बेल्ट लगने स्टार्ट हुआ है। जब इलास्टिक कम पड़ेगा तो फैब्रिक को इस तरह आगे की तरफ खींचते हुए अंदर से इलास्टिक को हम बाहर निकालेंगे और फैब्रिक को आगे की तरफ इसी तरह खिसकाते हुए इलास्टिक को हम इसके अंदर स्टिच करते हुए इसको फिनिशिंग के साथ रेडी कर लेंगे। यहाँ पर इसी तरह मैंने इलास्टिक को अटैच कर लिया है बेल्ट में। अब यहाँ पर पक्की सिलाई करते हुए कट कर लेंगे। अब इलास्टिक को इस तरह खींचते हुए एक बराबर से एडजस्ट कर लेंगे वेस्ट में। तो जब ये एडजस्ट हो जाएगा उसके ऊपर दो पक्की सिलाई करते हम यहाँ पर स्टिच करना स्टार्ट करेंगे। तो ये देखिए इलास्टिक को ऊपर से एक हाथ से हम खींचेंगे और नीचे की तरफ से एक हाथ से हम खींचते हुए इसके ऊपर स्टिच करना स्टार्ट करेंगे। तो मैंने यहाँ पर एक सिलाई लगा लिया है, अब दूसरी सिलाई भी इसी तरह स्टिच कर लूँगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, अच्छे से इलास्टिक को मैंने स्टिच करके रेडी कर लिया है, कुछ इस तरह ये लुक आया है। अब ऊपर का पोर्शन रेडी हुआ है। अब नीचे की तरफ मोहरी में पेस्टिंग पेपर को हम चिपकाते हुए इसको रेडी कर लेंगे। तो मैं यहाँ पर एक इंच का पेस्टिंग पेपर को कट करते हुए इसके ऊपर हाफ इंच का मार्जिन छोड़ते हुए प्रेस की मदद से पेस्ट कर लूँगी।
तो ये देखिए यहाँ पर इस तरह पेस्ट कर लिया। अब ये हाफ इंच का जो मार्जिन हमने छोड़ा था उसको भी प्रेस की मदद से ऊपर फोल्ड कर लेंगे। अब दोनों साइड मैंने इसी तरह पेस्टिंग पेपर को पेस्ट कर लिया। अब इसको उल्टे साइड में इस तरह घुमाते हुए फोल्ड कर लेंगे। हम यहाँ पर डबल फोल्ड करते हुए, ये देखिए एक फोल्ड मैंने कर लिया, अब दूसरी फोल्ड करते हुए इसको स्टिच कर लेंगे। इसी तरह मैंने दोनों साइड स्टिच करके मोहरी को रेडी कर लिया है। अगर आप चाहें तो मोहरी पे कोई डिज़ाइन भी यहाँ पर बना सकते हो। तो मैंने जो सलवार है उसको उल्टा कर लिया। अब मोहरी से हम फिटिंग की सिलाई करेंगे जैसे नॉर्मल सलवार में हम करते हैं। तो मोहरी के साइड से यहाँ पर मैंने एक इंच का मार्जिन लिया था, तो ऊपर आते आते हम यहाँ पर हाफ इंच का मार्जिन लेंगे।
जब भी हम सलवार में नॉर्मली स्टिच करते हैं तो मोहरी की साइड से ही हम क्रॉच लेंथ तक स्टिच करेंगे। तो ये देखिए एक इंच और हाफ इंच ऊपर की तरफ मार्जिन है और इसी तरह दूसरे साइड भी मैं स्टिच करके इसको रेडी कर लूँगी।